हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारी जो ट्वेल्थ क्लास की बुक Flamingo है उसकी जो पोएम कीपिंग क्वाइट, उसकी समरी को हम डिटेल से करने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं आज की अपने वीडियो को। और अब तक हमने, अब तक इससे पहले की सभी पोएम हमने की है, जिसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। Keeping quiet is a peace poem. जैसा कि जो आपका टाइटल क्वाइट, क्वाइट मीन्स चुप रहना, खामोश रहना, इज ए पीस पोएम, इस टाइटल से हमें पता चलता है कि एक बिल्कुल एक शांतिप्रिय पोएम है। और written by the Chilean poet Pablo Neruda, और इसको पैब्लो नेरुदा ने लिखा है। The poet ask humanities to count number from one to twelve. अब पोइट मानवता को कहते हैं, पूरे ह्यूमन बींग्स को कहता है कि गिनती गिनने के लिए कहता है कि वन से ट्वेल्व तक आप काउंट कीजिए, गिनती कीजिए। और यहाँ पे जो ट्वेल्व बींग्स मीन्स है the number of hours shown in the clock और the number of zodiac signs. और यहाँ पे इसका मतलब है जो ट्वेल्व है, वन टू ट्वेल्व, जैसा कि हमारी घड़ी में ट्वेल्व आवर्स होते हैं उनको दिखाया जाता है, ये उससे रिलेटेड है। He request everyone not to speak. अब वो उस दौरान कहता है कि कोई न बोले, किसी से न बोलने के लिए कहता है, बिकॉज क्योंकि वो ये मानता है कि language creates barrier between people. जो लैंग्वेज है, जो भाषा है, वो क्या करती है, लोगों के बीच में एक बैरियर बना देती है, एक रुकावट पैदा कर देती है। The moment when everyone stop moving their body, और जिस दौरान उस पल जब हम हमारी कोई भी शरीर की जो हलचल है हम, हम उसको रोकते हैं, विल बी वेरी स्पेशल, वो बहुत स्पेशल होगा। यदि हम इस मोमेंट के द्वारा मीन्स ट्वेल्व तक हम काउंट करते हैं, उस दौरान हम शरीर की कोई भी हलचल नहीं करेंगे, अपने शरीर की हर एक्टिविटीज़ को रोक देंगे, तो ये पल है ना बहुत ही स्पेशल होगा। And different as we have न experience such a moment before, और ये इतना अलग होगा जिस इसका हमें पहले कभी अनुभव नहीं किया हो। ये पल है ना इतना शांत होगा, इतना शांति से भरा होगा, इतना अनो-, अनोखा होगा ऐसा पल हमारी लाइफ में इससे पहले कभी नहीं आया होगा। आगे क्या कहता है? The poet says that in this period of inactivity, अब इस एक्टिविटीज़ के दौरान जब आप वन से लेकर ट्वेल्व तक काउंटिंग करते हो तो उस दौरान आपको क्या करना है? उस दौरान यदि आप ये करोगे, इंट्रोसेप्शन करोगे, तो the fisherman would not harm the whales. अब जो फिशरमैन है, जो मछली पकड़ने वाले हैं, वो उनको इतना टाइम होगा सोचने के लिए कि वो गलत करने जा रहे हैं, और उसके बाद जो वेल्स मछलियाँ हैं उनको किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं पहुंचाएँगे। The salt gathers, और जो नमक इकट्ठा करने वाले हैं, will not hurt their hands, और उनके हाथ जो घायल नहीं होंगे, क्योंकि ये इतनी बिजी होते हैं कि इनको ये पता नहीं चलता है कि जो वेल्स मछलियाँ हैं यदि आप उनको किल करोगे, उनको मारोगे, तो ये हमारे पर्यावरण की दृष्टि से भी बहुत हानिकारक है और हमें पाप भी लगता है। इसी तरह लालची आदमी लगातार क्या करता है, नमक इकट्ठा करता रहता है, उसके पास इतना वो नहीं होता है कि अपने घायल हाथों को देख सके। Those who are busy destroying the nature, और वे आदमी जो प्रकृति को नष्ट करने में लगे हुए होते हैं, will adopt a new approach toward life, उनको लाइफ के प्रति एक नई ज़िंदगी मिलेगी, एक नई सोच मिलेगी। The men who are preparing for wars, वे आदमी जो युद्ध के लिए तैयारी कर रहे हैं, and victory based on death of innocent people, और जो मासूम लोग हैं उनकी डेथ के ऊपर, क्योंकि जैसा हम जानते हैं कि कहीं भी वॉर होता है उस वार में बहुत सी डेथ होती है और उस डेथ के बाद ही हमें जीत हासिल होती है और उसमें बहुत से मासूम लोग मारे जाते हैं। और will join their enemy and stand in unity, और वो आपस में क्या है कि उनको जब इतना सोचने काउंट करने का टाइम मिलेगा तो ये उनको पता चलेगा कि आप जो ये वार करने जा रहे हो, आपस में लड़ने जा रहे हो, इसका परिणाम क्या होगा। इतना सोचने के बाद वे अपने दुश्मनों के साथ मिल जाएँगे और एक साथ खड़े हो जाएँगे। मीन्स युद्ध की जो फीलिंग है उसको वो त्याग देंगे। डूइंग नथिंग, कुछ नहीं करेंगे। No one will harm himself, कोई भी अपने आप को ठेस नहीं पहुंचाएगा, हानि नहीं पहुंचाएगा, और एनी अदर पर्सन, और न कोई दूसरे आदमी को हानि पहुंचाएगा। एवरीवन, एवरीवन will unite, सभी एक साथ रहेंगे। And ponder upon his acts, और जो वे कार्य करते हैं उनके बारे में सोचेंगे। एंड रियलाइज, और ये महसूस करेंगे the result of the deeds, जो काम करने जा रहे हैं कि उनका परिणाम क्या है। जैसे फिशरमैन है, वो मछलियों को पकड़ने जाते हैं, तो उस समय यदि वो सोचेंगे, इंट्रोसेप्शन करेंगे तो क्या होगा, वो अपनी उसको जो हार्म करने जा रहे हैं उस फीलिंग को त्याग देंगे। जो सॉल्ट गैदरिंग पर्सन है, जो नमक इकट्ठा करते हैं, वो इतने क्या करते हैं, उनके पास इतना टाइम नहीं होता है कि अपने वो हाथों को देख सके। इसलिए क्या होता है कि लगातार नमक गैदरिंग के कारण उनके जो हाथ हैं वो कट जाते हैं, घायल हो जाते हैं। यदि वो ऐसा करेंगे तो क्या होगा, उनको इतना टाइम हो जाएगा कि वो अपने घायल हाथों को देख सकेंगे। और जो युद्ध की लालसा रखते हैं आपस में, जो सोल्जर होते हैं एक दूसरे के सामने होते हैं, यदि इंटरसेप्शन करेंगे तो उनको पता चलेगा कि भाई जीत तो हासिल होगी, लेकिन बहुत से मासूम लोग इसमें मारे जाएँगे, फिर उस जीत का क्या फ़ायदा है। यदि ऐसा करेंगे तो उनके प्रति जो युद्ध की फीलिंग्स है वो चेंज हो जाएगी। The poet clarify, clarify his idea, अपने आइडिया को क्लैरिफाई करता है, एंड सेज और कहता है फर्दर that, और आगे कहता है कि ही डज नॉट वांट, वो ये नहीं चाहता है कि that people should stand idle, कि आदमी बिल्कुल, इसका ये मतलब नहीं है कि मैंने बोल दिया कि आप वन से लेकर ट्वेल्व तक आप बिल्कुल खामोश रहना है, कुछ नहीं करना है, बिल्कुल आप निकम्मे हो जाओ, काम बिल्कुल भी न करो। ही वांट्स that, वो चाहता है कि there should be no war between, कोई भी युद्ध न हो, because he does not want to see truck ladens with dead bodies on the of the soldier, क्योंकि वो चाहता है, वो नहीं देखना चाहता है कि जो ट्रक होते हैं वो हमारे सिपाहियों की डेड बॉडी से भर के आए, लद के आए। He is promoting universal brotherhood and peace, वो तो पूरे ब्रह्मांड के का जो भाईचारा है, जो शांति है, उसको प्रमोट कर रहा है, उसके बारे में हमें बता रहा है। The poet says that, poet कहता है कि that everyone is working continuously, प्रत्येक आदमी लगातार काम कर रहा है, टू अचीव वन गोल्स, अपने अपने गोल्स को अचीव करने के लगातार काम कर रहे हैं। People are threatened by death, उनको धमकी दी जाती है, and fear force them to work, और उनको बाध्य किया जाता है लगातार काम करने के लिए, सो that ताकि they can achieve everything quickly, ताकि वो हर चीज़ जल्दी से प्राप्त कर सकें। इन दिस मैड रश, अपने इस रश में, भीड़ में, दे डू नॉट रियलाइज, वो ये रियलाइज नहीं करते हैं कि the repercussions of their acts, उनके कार्यों का क्या अंजाम होगा। He wants us to pause, वो हमें रुकने के लिए कहता है, and come out to the mad rush, और जो अंधाधुंध धुन है, पागलों की तरह हम आगे बढ़ रहे हैं पैसा कमाने की लालसा में, उससे बाहर आने के लिए कहता है। He wants us to be happy, वो चाहता है कि हम खुश रहें, अबाउट आवर अचीवमेंट, हमारी उपलब्धियों से, एंड सेलिब्रेट देम, और हम उनका आनंद लें। He wants us to overcome the fear of death, भय के मौत, भय का हमारे ऊपर जो डर है उससे भी ऊपर आना चाहता है and relax for a while और कुछ समय के लिए चाहता है कि आराम कीजिए। We should know the result of our deeds हम जो कार्य कर रहे हैं, करने जा रहे हैं, उसका हमें रिजल्ट का पता भी होना चाहिए। एंड सेलिब्रेट आवर अचीवमेंट अपने अचीवमेंट है उनका सेलिब्रेट करना चाहिए। When people will remain quiet for a while जब आदमी कुछ समय के लिए बिल्कुल खामोश रहेंगे, चुप रहेंगे, they will realise the purpose of their life उनको अपनी लाइफ के उद्देश्य के बारे में पता होगा। Just like all the creation of nature जैसे कि जो प्रकृति है, अंडरगो ए रीब्रेथ दोबारा उसका जन्म होता है। चेंज ऑफ सीजन जब कोई नया मौसम बदलता है। सिमिलरली उसी तरीके से कीपिंग क्वाइट यदि हम चुप रहते हैं, will be a rebirth for the human soul वो आदमी की आत्मा का एक नया जन्म होगा। It will give a new meaning to our life ये हमारी लाइफ को एक नया मीनिंग देगी। अगेन दोबारा द पोएट सेज कहता है कि that he will count twelve वो अब ट्वेल्व तक गिनेगा and ask everyone to remain quiet while he leaves और वो कहता है कि तब तक वो खामोश रहेगा ट्वेल्व तक और उसके बाद वो यहाँ से चला जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Have a nice day. Thank you very much.